नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Prakash और आप सभी को यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज किस वीडियो में हम लोग सीखेंगे RIE का लोगो को डिजाइन करने के लिए किस प्रकार से बनना है, इसका पूरा स्टेप जानने के लिए लास्ट तक वीडियो को वॉच करिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं अपना न्यू पेज में आ चुका हूं। सबसे पहले तो टूल बॉक्स में से इलिप्स टूल को सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल के साथ में बनाएंगे सर्कल। ठीक है, पी प्रेस कर दिया मैंने और इसका एक हम सर्कल बनाते हैं इतना बड़ा। राइट क्लिक करेंगे, कंट्रोल के साथ में कॉपी हो जाएगा और यहाँ से शिफ्ट के साथ में इस तरीका से राइट क्लिक करेंगे, कॉपी हो जाएगा और छोटा करेंगे शिफ्ट के साथ में इस तरह से, कंट्रोल के साथ में ऊपर करेंगे और यहाँ से ले लेंगे फ्री हैंड टूल, बनाएंगे लाइन और यहाँ पर भी लाइन बनाते हैं यहाँ तक, यहाँ पर भी लाइन बनाएंगे इस तरीका से और यहाँ से एक लाइन यहाँ तक, यहाँ से भी एक लाइन बनाएंगे इस वाले क्वाड्रेंट में और सेंटर से और एक लाइन बना देता हूँ बाहर की ओर और यहाँ से सेलेक्ट करेंगे शेप टूल और यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से कर्व करेंगे, जूम कर लेता हूँ यहाँ पर, इधर करेंगे और शेप टूल सेलेक्ट करेंगे, इस हैंडल में पकड़ करके इसको घुमाएंगे यहाँ तक, इधर भी इसी प्रकार से इसमें मिला देंगे। यहाँ पर थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं, लगभग ठीक है मेरे हिसाब से। चलिए ठीक है, बाद में एडजस्ट करेंगे। चलिए इसको भी इसी प्रकार से और इसको यहाँ पर मैं घुमा देता हूँ, इसको थोड़ा सीधा करेंगे। चलिए ये बाहर आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए छोटा कर देंगे, पूरा सेलेक्ट कंट्रोल जी करेंगे और इस वाले लाइन को सेलेक्ट करके इस तरह से छोटा करेंगे। चलिए ठीक है, जूम कर लेता हूँ। स्मार्ट फिल टूल यूज करेंगे यहाँ पर और बाकी पार्ट को हटा देता हूँ, इसको और इसको यहाँ से वेल्ड कर देता हूँ, इसको भी। चलिए ठीक है, पूरे को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से रिमूव करेंगे कलर, कंट्रोल जी करेंगे, ग्रुप हो जाएगा। मैं जूम कर लेता हूँ। चलिए इसको मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और यहाँ से ट्रांसफॉर्म को ओपन करेंगे, 120 एंगल में कॉपीज में 2 और यहाँ से अप्लाई करेंगे। ठीक है, इसको पूरा सेलेक्ट कर लेता हूँ, कंट्रोल जी कर देंगे, जूम कर लेता हूँ यहाँ पर, इधर करेंगे। ठीक है, यहाँ से वर्चुअल सेगमेंट डिलीट टूल और जो पार्ट नहीं चाहिए उसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से इस तरह से।
चलिए ठीक है, स्मार्ट फिल टूल से फिर से कलर कर देता हूँ, बाकी पार्ट को मैं हटा देता हूँ, लगभग ठीक है। पूरे को सेलेक्ट करेंगे और कलर रिमूव करेंगे और यहाँ से आउटलाइन को फोर कर देता हूँ। चलिए ठीक है, और यहाँ पर यूज करेंगे सर्कल, यहाँ पर डाल देता हूँ, ब्लैक कर देता हूँ। इसको पूरा सेलेक्ट करके कंट्रोल जी कर देता हूँ। मैं जूम कर लेता हूँ और इस एंकर पॉइंट को यहाँ पर फिर से डालेंगे, ट्रांसफॉर्म यूज करेंगे, फिर से सेम रहेगा 120 कॉपीज टू, यहाँ से अप्लाई इस तरह से लगभग ठीक है। इस प्रकार से बन चुका। इसको मैं हटा देता हूँ। मैं यूज कर रहा हूँ फ्री एंड टूल, इस तरीके पर इस तरीके से बनाएंगे यहाँ तक। चलिए शेप टूल ले लेंगे, सेलेक्ट करेंगे, कर्व करेंगे और इस तरीके से बनाते हैं। और यहाँ पर भी इसी प्रकार से इधर करेंगे। मैं यहाँ पर देख लेता हूँ, लगभग ठीक है। चलिए थोड़ा सा सीधा करेंगे इधर इस तरह से, और इसको भी इसी प्रकार से लगभग ठीक है मेरे हिसाब से। और एंकर पॉइंट को मैं यहाँ पर डालेंगे, घुमा देता हूँ इस प्रकार से। राइट क्लिक, दोनों को सेलेक्ट करके कंट्रोल जी, फिर से इसको यहाँ पर डालेंगे। चलिए ठीक है, ट्रांसफॉर्म यूज करेंगे और यहाँ से अप्लाई करेंगे। ठीक है, दोनों को यानी कि तीनों को सेलेक्ट करेंगे साथ में और कंट्रोल जी कर देता हूँ, देख लेता हूँ लगभग ठीक है। और स्मार्ट फिल टूल यूज करेंगे यहाँ पर। अब इसको हटा देता हूँ लगभग ठीक है। फिर से मैं कलर हटा देता हूँ और मैं एक काम करूँगा, यहाँ से मैं फ्री एंड टूल ले लिया और यहाँ तक लाइन बनाएंगे, शेप टूल सेट करेंगे, कार्व करेंगे और यहाँ पकड़ करके इसको इस तरीके से घुमा देता हूँ लगभग ठीक है। और इस वाले एंकर पॉइंट को यहाँ पर डालेंगे, इसको मैं इधर घुमा देता हूँ और शेप टूल लेकर के इसको छोटा कर देता हूँ इधर और यहाँ से एडजस्ट कर देता हूँ इस तरह से, इस प्रकार से लगभग ठीक है। सेलेक्ट कर लेता हूँ, ग्रुप कर देता हूँ, स्मार्ट फिल टूल यूज करेंगे और इसको मैं हटा देता हूँ।
ख़त्म। इसको ब्लैक कर देता हूँ, लगभग ठीक है। इसको सेलेक्ट करेंगे और आउटलाइन को यहाँ से फोर कर देता हूँ, लगभग ठीक है। इसको और इसको दोनों को सेलेक्ट करके कंट्रोल जी कर देंगे और मैं जूम कर लेता हूँ यहाँ पर और थोड़ा सा इस एंकर पॉइंट को यहाँ पर डालेंगे इस जगह पे। चलिए ठीक है, ट्रांसफॉर्म ओपन करेंगे, सेम रहेगा 120 एंगल में, कॉपी इसमें टू और यहाँ से अप्लाई इस तरह से लगभग ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ, इसका काम तो ख़त्म हो गया। इधर कर लेंगे और स्मार्ट फिल टूल यहाँ पर मैं कलर कर लेता हूँ और ब्लैक करेंगे इस तरह से। इसको सेलेक्ट कर लेंगे सर्कल को और इसको इस प्रकार से बनाएंगे, काफ़ी है मेरे हिसाब से। और एक डुप्लीकेट बनाएंगे बाहर की ओर, इतना काफ़ी है। चलिए मैं लाइन बना लेता हूँ यहाँ पर और सारे को शिफ्ट के साथ में सेलेक्ट कर लेता हूँ और कंट्रोल जी कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर कलर कर देंगे इस तरह से, ब्लैक कर देंगे और इसको मैं हटा देता हूँ इस तरह से। इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और जी प्रेस किया और इस प्रकार से ड्रैग करेंगे, यहाँ काला कर देता हूँ और वाइट करेंगे यहाँ पर इस तरीका से लगभग ठीक है। इसका आउटलाइन को मैं नन कर देता हूँ, लगभग ठीक है। सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी कर दिया मैंने, चलिए लगभग ठीक है। यहाँ पर स्क्वायर बनाएंगे रेक्टेंगल टूल से और कॉर्नर को राउंड कर देता हूँ इस तरह से, पी प्रेस कर लेंगे और शिफ्ट के साथ में ड्रैग करेंगे लगभग इतना बड़ा, ठीक है। यहाँ पर टेक्स्ट यूज करेंगे तो यहाँ पर ऑलरेडी मेरा टेक्स्ट है, इसको कॉपी करेंगे यहाँ से और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। मैं जूम कर लेता हूँ यहाँ पर इस तरह से, इसको ड्रैग करके नीचे लाएंगे यहाँ पर, थोड़ा सा हम बड़ा कर देंगे लगभग ठीक है। स्मार्ट फिल टूल जूम कर लेंगे यहाँ पर तो अच्छा रहेगा इस तरह से। जहाँ जहाँ वाइट दिख रहा है वहाँ पर हम कलर कर देते हैं इस तरह से। इधर भी सेम ऐसे ही चलिए लगभग ठीक है, हो चुका। मैं यहाँ पर इसके साथ में वेल्ड करेंगे, इधर आ गया, इसी प्रकार से यहाँ से वेल्ड करेंगे। अब इसको बाहर करेंगे, इसको डिलीट करेंगे, इसको भी डिलीट करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, ब्लैक करेंगे और आउटलाइन को नन करेंगे लगभग, ठीक है। इसको मैं पी प्रेस कर देता हूँ इस तरह से, कंट्रोल ए और शिफ्ट के साथ में इसको छोटा कर लेंगे और कंट्रोल जी कर देता हूँ लगभग, ठीक है। इस प्रकार से ये बनकर रेडी हो गया। तो दोस्तों ये था आज का छोटा सा tutorial. Thank you so much for watching this video.